Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे wassenaar arrangement के बारे में। भारत Wassenaar व्यवस्था की प्रेसिडेंसी 1 जनवरी 2023 को संभाल लेगा, इसी वजह से ये चर्चा में बना हुआ है। Wassenaar arrangement एक बहुपक्षीय निर्यात नियंत्रण तंत्र है। भारत Wassenaar व्यवस्था की अध्यक्षता एक वर्ष के लिए करेगा। Wassenaar व्यवस्था के माध्यम से सदस्य देश हथियारों के हस्तांतरण पर सूचना का आदान प्रदान करते हैं। यह पहली बार है जब भारत को इसकी अध्यक्षता करने का मौका मिला है। अब हम बात करेंगे Wassenaar arrangement के बारे में। Wassenaar arrangement की स्थापना पारंपरिक हथियारों और दोहरे उपयोग वाली वस्तुओं और टेक्नोलॉजी के हस्तांतरण में पारदर्शिता लाने के लिए किया गया था। यह 1996 में बहुपक्षीय निर्यात नियंत्रणों के लिए शीत युद्ध काल की समन्वय समिति की जगह लेने के लिए अस्तित्व में आया था। इसका नाम हैग के एक उपनगर Wassenaar से आया था, जहां 1995 में इस तरह के बहुपक्षीय सहयोग को शुरू करने का समझौता हुआ था, जिसकी मदद से यानी कि समझौते की मदद से क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और स्थिरता को बढ़ावा दिया जा सकता है। साथ ही यह परमाणु, जैविक और रासायनिक हथियारों और उपकरणों के निर्यात और हस्तांतरण के लिए एक जिम्मेदार अंतर्राष्ट्रीय समूह में से एक है। अगर हम बात करें इसके सदस्य देशों की, तो Wassenaar arrangement में कुल 42 सदस्य देश हैं, जिनमें से एक भारत भी है। इन देशों की यह जिम्मेदारी होती है कि हथियारों के हस्तांतरण के लिए राष्ट्रीय नीतियों को शांतिपूर्वक लागू किया जाए। भारत को 7 दिसंबर 2017 को Wassenaar arrangement के 42वें सदस्य के रूप में शामिल किया गया था। अगर इस अरेंजमेंट के महत्व की बात करें तो Wassenaar arrangement क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और स्थिरता में योगदान करता है। यह पारंपरिक हथियारों और टेक्नोलॉजी के हस्तांतरण में ट्रांसपेरेंसी लाने का काम करता है, जिस कारण इसका महत्व और बढ़ जाता है। यह सामूहिक विनाश के हथियारों और उनकी वितरण प्रणालियों के लिए निर्यात नियंत्रण व्यवस्थाओं को सुदृढ़ करने में भी मदद करता है। अब हम बात करेंगे Wassenaar arrangement और भारत के बारे में कि आपस में कैसे रिलेशन है और किस तरह के संबंध है। तो मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि भारत Wassenaar arrangement में 7 दिसंबर 2017 को 42वें सदस्य के रूप में शामिल हुआ था। इसमें शामिल होने से भारत को दोहरे उपयोग वाली तकनीक के लिए भी मान्यता मिल गई थी। इसकी मदद से भारत अपनी रक्षा और अंतरिक्ष क्षेत्रों की मांगों को पूरा करने में सक्षम होगा।
Wassenaar व्यवस्था में भागीदारी ने भारत के लिए परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह यानी कि एनएसजी का सदस्य बनने के द्वार भी खोल दिए हैं, जिसमें शामिल होने के लिए भारत लगातार प्रयास कर रहा था। अतः यह कहा जा सकता है कि यह ग्रुप भारत के नज़रिए से बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही भारत इसकी अध्यक्षता भी करने जा रहा है, तो ये और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.